सारा ने करणवीर पे सामान फेंका, सारा ने vivian Dsena पे टिश्यू फेंका, सारा ने ईशा पे चप्पल फेंकी, उसके माइक के साथ खींचातानी करी और सारा ने अविनाश पे भी घर का सामान फेंका, उसकी चेस्ट पे अविनाश को चोट लगी है और उसके बाद सारा को घर से बेघर कर दिया गया। जी हाँ दोस्तों, सारा सारा का eviction घर से हो चुका है। कंफर्म ये न्यूज है। जो प्रोमो आपने देखा, सारा किस तरीके से physical होती हुई नजर आई, ये पूरी कहानी टाइम गोड टास्क में स्टार्ट हुई थी, जहां पे खींचातानी में जो टाइम गोड की छड़ी है वो ही टूट जाती है। उसके बाद सारा करणवीर पे गुस्से में अटैक कर देती है। फिर सारा शिल्पा जब उस, उसे मनाने आती है तो उसका हाथ झटक देती है। सारा विवियन पे टिश्यू फेंक देती है, ईशा के साथ physical हो जाती है और अविनाश को तो सारा ने, कुछ न्यूज आ रही थी कि भाई थप्पड़ मारा है, कोई बता रहा है चप्पल मारा है, कोई बता रहा है कि अविनाश के ऊपर कुछ फेंक के मारा जिससे अविनाश को चोट लगी है। लेकिन बड़ी बात, बड़ी अपडेट कि सारा घर से बेघर हो चुकी है। बिग बॉस ने तत्काल एक मीटिंग बुलाई, बिग बॉस ने एक मीटिंग बुलाई इन सारी चीजों के बाद और घर वालों से पूछा गया, अविनाश से स्पेशली पूछा गया कि ये जो भी किया सारा ने, क्या इसके बाद सारा घर में रह पाएगी, क्या इसके बाद सारा घर में रहनी चाहिए। और सारा के अगेंस्ट सारा का सारा घर था और सारा यहाँ पे घर से बेघर हो चुकी है। बिग बॉस से सारा बेघर हो चुकी है। एक्सक्लूसिव एंड कंफर्म न्यूज ये है, सारा ने physical फिजिकली सारा ने वहां पे वायलेंस किया करणवीर के साथ, अविनाश के साथ, विवियान के साथ, ईशा के साथ, और भी किसी के साथ किया हो तो ये आगे पता चल जाएगा। पर हाल फिलहाल ये चार पांच लोगों से फिजिकली लड़ी है वो। दोस्तों क्या सोचते हो आप इस बारे में, सारा का eviction आप इसे किस तरीके से देखते हो? कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे जरूर बताओ। Bigg Boss 18 से जुड़ी, लाइव फीड से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट, लेटेस्ट न्यूज को सबसे पहले जानने के लिए अभी सब्सक्राइब करो इस चैनल को और बेल आइकन को जरूर दबाओ।